हेलो फ्रेंड्स, अभी हम देखेंगे Google Forms क्या है, इसके कुछ बेसिक सेटिंग्स और इसका इंटरफेस कैसा दिखता है, क्योंकि ये हमारा पहला वीडियो है इस सेक्शन में। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि ये Google Forms कैसे खुलता है। आप जाओगे गूगल ड्राइव पे, न्यू पे क्लिक करोगे आप, यहीं पे आपको ऑप्शन मिलेगा Google Forms का। इसको क्लिक कीजिए, एक ब्लैंक फॉर्म पे क्लिक कर दीजिए और जैसे आप क्लिक करोगे ऐसा कुछ एक फॉर्म पेज खुलेगा। सबसे पहले क्या आता है यहाँ पे, फॉर्म का नाम। ये अनटाइटल फॉर्म और ये अनटाइटल फॉर्म दोनों सेम है। आप इस फॉर्म के बारे में कुछ बता सकते हो। यहाँ पे देखिए क्वेश्चंस, ये अलग-अलग तरीके के क्वेश्चंस हैं। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ आप ऐड कर पाओगे। ये हम सब चीज़ें डिटेल में देखेंगे हमारे आगे आने वाली वीडियोस पे। यहाँ पे देखिए रिस्पॉन्सेज का टैब है, जो ये फॉर्म फिल कर रहे हैं सारे रिस्पॉन्सेज यहाँ पे दिखेगा और बाद में हम एक गूगल शीट को भी इसके साथ लिंक कर सकते हैं। जैसे कि मैं फॉर्म का नाम दे रहा हूँ, तो सपोज़ ये एक डेमो फॉर्म है। सो देखिए मैंने जो नाम दिया है यहाँ पे, अब मैं जैसे यहाँ पे क्लिक करूँगा अनटाइटल फॉर्म पे, ये नाम पिक कर लेगा। देखिए पिक कर लिया उसने। आप चाहे तो चेंज भी कर सकते हो। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, ताकि आपका ड्राइव ऑर्गेनाइज रहे, ये मूव टू फोल्डर का ऑप्शन आ जाता है, क्योंकि नहीं तो ये माई ड्राइव पे हो जाएगा। आप चाहे तो इसको कहीं और मूव भी कर सकते हैं और आप इसको स्टार भी कर सकते हो अगर ये फॉर्म आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। तो हमेशा ज़रूरी है जब भी आप एक फॉर्म क्रिएट करते हो उस फॉर्म के बारे में यहाँ पे लिखिएगा कि ताकि लोगों को पता चले जो ये फॉर्म फिल करने वाले, ये फॉर्म है क्या और ये फॉर्म फिल करने से क्या होगा। So please mention in detail about this form. अगर ये लीव एप्लीकेशन फॉर्म है तो लिखिएगा this is a leave application form, please apply for leaves from this form only. तो जो भी फॉर्म आप बना रहे हो उसके डिटेल में लिखिएगा यहाँ पे। एक और ऑप्शन बताता हूँ यहाँ पे प्रीव्यू का, क्योंकि आप जो फॉर्म बना रहे हो ये अभी एडिटिंग मोड पे है, पर व्यूअर मोड पे कुछ अलग तरीके से दिखता है। सो देखिए ये प्रीव्यू है फॉर्म का। आपने डेमो फॉर्म नाम दिया है, फॉर्म के बारे में बताया, एक क्वेश्चन बाय डिफ़ॉल्ट आ जाती है, हमने इस पर कुछ काम किया नहीं अभी। तो जब भी आप फॉर्म बना रहे हो आपको डाउट है कि ये फॉर्म कैसे दिख रहा है, आप ये प्रीव्यू बटन पे क्लिक कर दीजिए। कुछ बेसिक सेटिंग बता देता हूँ मैं आपको। सेटिंग्स पे जाइए, मैं कुछ सेटिंग्स में आपको बाद में जब एडवांस हम लोग की वीडियो का सेक्शन आएगा तब आपको बताऊंगा। सब, सबसे पहला वाला है लिमिट टू वन रिस्पॉन्स। इसका मतलब है आप कुछ भी क्वेश्चन बना रहे हो, कुछ ऑफर दे रहे हो, उसी ईमेल आईडी से सिर्फ एक ही बार ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर वो मल्टीपल आईडी से लॉगिन करें ऑफकोर्स जो फॉर्म फिल कर पाएंगे, पर एक ईमेल आईडी से, एक जीमेल आईडी से सिर्फ एक ही बार ये फॉर्म फिल हो सकता है। तो अगर आपका कोई केस है, आप कुछ गिफ्ट दे रहे हो, कुछ ऑफर दे रहे हो, तो एक आईडी पे रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो। एडिट आफ्टर सबमिट, ये भी इंपॉर्टेंट है। किसी ने फॉर्म फिल कर दिया है, उसको याद है अच्छा मैंने तो कुछ वो चेंज करना था, मैंने गलती से डाल दिया है, तो जब तक वो ये पेज खुला हुआ है, अगर उसने पेज बंद कर दिया, यूआरएल ब्राउज़र बंद कर दिया, तो, तो ये एडिट आफ्टर सबमिट काम नहीं करेगी। तो हमने फॉर्म फिल कर दिया, मैंने कुछ अपडेट करना था मुझे, मैंने गलत आंसर डाल दिया, तो मैं वापस जाके एडिट कर सकता हूँ अगर मेरा खुला हुआ है ये तो। ये भी मैं बाद में आपको आगे आने वाली वीडियो पे दिखाऊंगा। प्रेजेंटेशन, ये सारी चीज़ें मैं जब आपको फॉर्म क्रिएशन सिखाऊंगा तब आपको मैं दिखाऊंगा, ये सारे इंपॉर्टेंट है, आपको करना होगा। तो ये बेसिक है बिल्कुल Google Form का। अगले आने वाले वीडियो में हम देखेंगे कैसे फॉर्म को फिल करना है, कैसे क्वेश्चन बनाना है और वो जो सेटिंग्स है उसको कैसे एक्टिवेट करना है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.